जोहार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Quick Knowledge में। आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि 2022 का जो Registration No. है उत्पाद सिपाही दो जो लोग भरे होंगे 2022 का फॉर्म, वो अपना Registration No. कैसे पता करेंगे। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि अगर 2022 में आपने फॉर्म भरा है तो आपका दोबारा फ़ी नहीं लगेगा। इसके लिए आपको फॉर्म भरते समय Registration No. देना होगा। तो इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि हम 2022 का Registration No. कैसे प्राप्त करेंगे। तो सबसे पहले क्या करना है आपको, काफ़ी सिंपल है, स्टेप बाय स्टेप हम बताएँगे, आप उसको कीजिएगा तो आप 2022 का Registration No. पा जाएँगे। तो सबसे पहले आपको इस साइट पे जाना है, jssc dot N I C dot in, यह ऑफिशियल वेबसाइट है jssc का। तो इस वेबसाइट में जाने पर आपको इस तरह से खुल जाएगा, आप देख सकते हैं इस तरह से आपका खुल जाएगा। तो इसके बाद आपको एक काम करना है, अगर आप मोबाइल में चला खोले हैं तो आपको इसको करना है, अगर आप कंप्यूटर या लैपटॉप में खोले तो इसको करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आप थ्री डॉट देख रहे होंगे अपने मोबाइल स्क्रीन में, तो इस थ्री डॉट को आपको क्लिक करना है। यहाँ पे थ्री डॉट को क्लिक कीजिएगा और उसको नीचे कीजिएगा तो आप देखिएगा यहाँ पे आपका डेस्कटॉप साइट का ऑप्शन होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं डेस्कटॉप साइट का ऑप्शन होगा, तो इस पर यहाँ पे जो बॉक्स है इस पर क्लिक कर दीजिएगा। तो इसको क्लिक करने के बाद यह डेस्कटॉप मोड में आ जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नीचे कीजिएगा तो यहाँ पे आपको दिखेगा एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई, तो इस पर क्लिक करना है आपको। एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई दिखा है तो उस पर क्लिक करना है। तो उसको क्लिक करने के बाद इस तरह से आपका खुल जाएगा यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई में। तो यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट नंबर में लिखा हुआ है online application for J E C C E 2023। इसी के सामने आपका अप्लाई नाउ का ऑप्शन होगा, तो इस पर क्लिक कीजिएगा और ओके कर दीजिएगा। तो आपका इस तरह से आप यहाँ पे पहुँच जाइएगा। यहाँ पे आपको देखिए नीचे देखने पर, नीचे करने पे आपको दिखेगा कि यहाँ पे ढेर सारा ऑप्शन है। फर्स्ट ऑप्शन आपको दिखेगा अप्लाई नाउ का, सेकेंड ऑप्शन दिखेगा कैंडिडेट लॉगिन और प्रिंट एप्लीकेशन का, थर्ड ऑप्शन दिखेगा फॉरगेट Registration No. का, फोर्थ ऑप्शन दिखेगा forget your old Registration No. और फिफ्थ ऑप्शन दिखेगा forget your old Registration No. इन दोनों में अंतर ये है कि ये 2018 को अगर, अ, Registration No. प्राप्त करना है तो इसके लिए है, अगर आपको 2022 का Registration No. प्राप्त करना है तो इसके लिए है। तो आपको 2022 का Registration No. प्राप्त करना है तो इस पर क्लिक कीजिएगा, लास्ट ऑप्शन जो दिख रहा है तो इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपका इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं कि कुछ कुछ आपसे मांगा जा रहा है, तो ये क्या क्या मांगा जा रहा है। पहला कि रजिस्टर मोबाइल नंबर, उस समय जो आपने मोबाइल नंबर दिया है उस रजिस्टर मोबाइल नंबर को यहाँ पे क्लिक किए लिखिएगा। उसके बाद date of birth, date of birth लिखिएगा। उसके बाद जो ये कैप्चा है इसको इस, इसके नीचे में भर देना है, इंटर The text seen in the image above, तो इसको इस पर भर देना है। उसके बाद यहाँ पे देख रहे होंगे आप गेट Registration No, इस पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद आपको Registration No 2022 का मिल जाएगा। इसके माध्यम से आप उस Registration No को फॉर्म भरते समय दे दीजिएगा, जिससे आपका दोबारा फ़ी नहीं लगेगा। तो ये हुआ कुछ जानकारी कि 2022 का Registration No कैसे प्राप्त करेंगे। तो इस वीडियो को रखते हैं यहीं तक। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।